और कहते हैं कि आधे के जूटे हैं यानि आधे जूटे हैं आधे पीडित के परिवार वाले करते हैं तो बड़े मनुविक जानिक हो गए तो बैठे बैठे मुख्यमंत्री जी सारी समस्यां हल करते हैं पुलीस को तो कोई काम करने की जरूरत ही नहीं है रधान मंदरी मोदी जी की सरकार ने 2018 के अंदर 12 वर्ष से कम आई हो कि बच्चों के साथ अगर दुशकर्म हो तो उसके लिए सजाय मौत का एक्ट पास करा मित्युडंत का पाउधान रखा लेकिन राजिस्थान में देखिए 2019 से लेकर 2022 तक 93% केसिज बड़े हैं, बड़ोत्री होई है सामुहिक दुशकर्म की इसी साल 1337 केसिज है और 7090 से उपर इसी वर्ष के मामले हैं रेप के 18 वर्ष से अधिक में तो 163% बड़ोत्री होई है अगर टोटल केसिज लगाए जाए 2019 से लेकर अभी तक तो 18,380 रेप केसिज हर रोज 109 महिलाँ के साथ या तो अपरण होता है या चेड़चार दरंदगी होती है, रेप होती है या हत्या होती है और पुलीस और प्रशासत बिलकुल इनके इशारों पे कॉंग्रेस सरकार के इशारों पे चल रहा है खास वर्ग के उपर कोई अक्शन नहीं लिया जाना इस तरह की बाते चल रही है वोट बैंक की राजनिती इतनी गिर गई कि अब बहुत संचों को पर पाबंदी लगने लगे ये पहली बार नहीं है मित्रों जो ये बार-बार बोलते हैं कि ये तो बीजेपी करा रही है तो वो संकठन करा रहा है नमस्कार मैं हूँ मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24